आत्मी पर्मिश्व ने आकाश और प्रित्वी की सुरिष्टी की, प्रित्वी बेडोल और सुन्सान पड़ी थी और गहरे जल के उपर अंध्यारा था, तथा पर्मिश्व का आत्मा जल के उपर मंड़ाता था तब परमीशों ने कहा उज्याला हो तो उज्याला हो गया और परमीशों ने उज्याले को दिखा के अच्छा है और परमीशों ने उज्याले को अंधेरे से अलग किया और परमीशों ने उज्याले को दिन और अंधेरे को रात कहा तथा सांच हुई फिर बोर हुआ इस प्रक पहला दिन को गया फिर पर मिष्व ने कहा जल के बीच एक ऐसा अंतर हो के जल दो भाग हो जाए तब पर भीज सफने एक अंतर बना कर उसके नीचे चल और उसके आपर के जल को अलग अलग किया और वैसा ही हो गया और परमिश्य ने उस अंत्र को आकाश कहा तथा साच हुई फिर बोर हुआ इस परकार दूसरा दिन हो गया फिर परमिश्य ने कहा आकाश के नीचे का जल एक स्थान में एकठा हो जाए और सुखी बूमी दिखाई दे और वैसा ही हो गया परमि उंदर कहा और परमिश्व ने देखा कि अच्छा है फिर परमिश्व ने कहा प्रित्वी से हरी गांस तथा बीज वाले छोटे छोटे पेड़ और फलदाई वृष भी जिनके बीज उनी में एक एक की जाती के अनुसार है प्रित्वी पर उगे और वैसा ही हो गया इस परकार प्रित्वी से हरी गास और छोटे छोटे पेड़ जिन में अपनी अपनी जाती के अनुसार बीज होते है और फलदाई वृष जिनके बीज एक एक की जाती के अनुसार उनी में होते हैं उगे और परमिश्व ने देखा कि अच्छा है तथा सांच होई फिर बोर हुआ इस दीसरा दिन हो गया फिर परमेश्वन ने कहा दिन को रात से अलग करने के लिए अकाश के अंतर में जोतियां हो और वे जिन और नियत समयों और दिनों और वर्षा के कारण हो और वे जोतियां अकाश के अंतर में पृत्वी पर परकाश देने वाली भी ठहवे और वैसा ही हो तब परमिश्व ने दो बड़ी जोतियाएं बनाई उन में से बड़ी जोति को दिन पर प्रबुता करने के लिए और छोटी जोति को रात पर प्रबुता करने के लिए बनाया और तारागन में भी बनाया परमिश्वन ने उनको आकाश के अंतर में इसलिए रखा कि वे पृत्वी पर परकाश दे तथा दिन और रात पर प्रबुता करें और उज्याले को अंध्यारे से अलग करें और परमिश्वन ने देखा कि अच्छा है तथा सांच होई फिर बोर हुआ इस परकार चौथा दिन हो गया फिर परमिश्वन ने कहा जल जीवत परानियों से बहुत ही बर जाए और पंची पृत्वी के उपर अकाश के अंतर में उड़े इसलिए परमिश्वन ने जाती-जाती के बड़े-बड़े जल जलतों को की और उन सबी जीवत परानियों की भी सृष्टी की जो चलते फिरती है जिनमें जल बहुत ही बर गया और एक-एक जाती के उड़ने वाले पंचीयों को भी सृष्टी की और परमिश्वन ने देखा कि अच्छा है और परमिश्वन ने यह कहके उनको आशिश्टी, फूलो-फलो और समुंतर के जल में भर जो और पंची प्रित्वी पर बड़े तथा सांच हुई, फिर बोर हुआ, इस परकार पांचवा दिन हो गया फिर परमिश्वन ने कहा, प्रित्वी से एक जाती के जीवत परानी, अर्थात गरेलू पछू और रेंगने वाले जनतों और प्रित्वी के वन पशू जाती-जाती के अनुसार उत्पन हो और व्यासा ही हो गया इस परकार परमिश्वन ने प्रित्वी के जाती-जाती के वन पशू को और जाती-जाती के गरेलू पशू को और जाती-जाती के भूमी पर सब रेंगने वाले जनतों को बनाया और परमिश्वन ने देखा कि अच्छा है फिर परमिश्वन ने कहा हम मनुश्य को अपने सबरूप के अनुसार अपनी समानता में बनाये और वैसा मुंदर की मचलियों और अकाश के पंचियों और गरेलों पशूओं और सारी पृत्वी पर और सब रेंगने वाले जनतों पर जो पृत्वी पर रेंगते हैं अधिकार रखे तब परमेश्वन ने मनुश्य को अपने सबरूप के अनुसार उत्पन किया अपने ही सबरूप के अनुसार परमेश्वन ने उनको उत्पन किया नर और नारी करके उनसे मनुश्य की स्रिष्टे की और परमेश्वन ने उनको आशिश दी और उनसे कहा फोलो फलो और प्रित्वी में पर जाओ और उसको अपने वश में कर लो और समुंद्रों की मचलियों तथा अकाश के बंचियों और प्रित्वी पर रेंगने वाले सब जनतों पर अधिकार रखो फिर परमेश्वन ने उनसे कहा सुनो जितने बीजवाले छोटे छोटे पेड सारी प्रित्वी के उपर है और जितने पंचियों में बीज वाले फल होते हैं वैं सब मैं तुम को दिये है वैं तुमारे बोजन के लिए है और जितने पृत्वी के पशू और अकाश के पंचि और पृत्वी पर रेंगने वाले जन्तु हैं जिन में जीवन का प्रान है उन सब के खाने के लिए मैंने सब हरे हरे छोटे पेड़ दिये हैं और वैसा ही हो गया तब परमेश्वर ने जो कुछ बनाया था सब को देखा तो क्या देखा कि वे बहुत ही अच्छा है तथा साच हुई फिर बोर हुआ इस परकार शटमा दिन हो गया